तो हलो दोस्तो मेरा नाम है शोविक और आप देग रहे हो वन मिलियान गैजेट्स रियल्मी टू प्रो, ओपो एपनाइन प्रो, ओपो एसेवेने चाइना की एक वेबसाइट पर देखा गया है कि ओपो और एक डिवाइस लॉंच करने वाला है और यह चारो डिवाइस का जो आउटर लूक से हो अल्मोस्ट सेम होने वाला है एक डिवाइसमेंट को थू भी रियल्मी ने हम लोगों को क्लियरली अपडेट कर दिया है कि रियल्मी टू प्रो में रहने वाला है एक नौच डिस्प्ले एक वाटर ड्रॉप जासा नौच रहने वाला है इवन बैकसाइड पर आपको होराइजेंटल कैमरा ले आउट इवन आपको फिंगर्पिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा आपको एपने प्रो और रियल्मी टू प्रो का आउटर लूक सेम होने वाला है इस एडवर्टेस्बेंट को अगर धियान से देखा जाएगर यहां पर कहीं भी मेंशियन नहीं है कि यह रियल्मी का कोई और डिवाइस है सवाद यह रियल्मी का कोई और डिवाइस भी हो सकता है तो वीडियो स्ब्सक्राइब करने से बेल आकन को भी दावा दो क्योंकि आपको मिलने वाला है मेरे चैनल से ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो मैंने इससे पहले रियल मी 2 प्रो के बाड़े में एक वीडियो भी बनाया था उसका लिंक में आई बटन पर डेस्क्रिप्शन पर डाल दूँगा एन उस वीडियो में करीब 12-13,000 वीउस भी आया था और लोग कमेंट कर रहे थे कि रियल मी 2 प्रो और ओपो एब 9 प्रो एक दम सेम डिवास होने वाला है बट इसका जो स्पेसिविकेशन है वो थोड़ा सा चेंज भी हो सकता है बट इसका जो में कन्फूजिंग कॉइंट है वो इसका प्रोशेसर, इस डिवास में मदलब डियान मी 2 प्रो में कौन सा प्रोसेसर होने वाला है, देखो यहां पर चार प्रोसेसर की स्पॉसिबलिटि है, एक हो सकता है मेटिया टेक हिलियो गी 60 एक हो सकता है स्नैबडगन दाध यह निए प्रोसेसर मैं से चार's प्रोसेसर आपर यह वाला है तो मुझे लगता है किसी एक प्रोसेसर के साथ realme2pro ऐसे वाला है उससे आपका हरेक डाउट शायद क्लियर हो जाएगा तो यहापड़ अगा ध्यान से देखा जाए तो जासे शाओमी को प्यार है स्नाप्रेगन 625 से वैसे ओपो को प्यार है मीडियाटेक हिलियो P60 से क्योंकि 2018 में मीडियाटेक ने बहुत सारा डिवाइस लांच किया है जहाँ पर स्रेप आपको मीडियाटेक हिलियो P60 देखने को में लगा यहाँ पर मैं आपको एक क्लिया लिस्ट बना के देता हूं ओके सो मैंने यहां पर एक लिस्ट बनाया जहां पर मैंने लिखा है OPPO with Mediatek Helio P60 2018 मतलब 2018 में OPPO ने जितना भी डिवाइस लॉंच किया है जहां पर आपको Mediatek Helio P60 देखने को मिलेगा तो यहां पर OPPO ने लॉंच किया है OPPO A3, OPPO R15, OPPO F7, OPPO A7X, OPPO F9 Pro, इवन Realme 1 जे आप OPPO का एक सब ब्रैंड था तो Realme 1 में भी आपको Mediatek Helio P60 देखने को मिलेगा तो यहां पर कुल मिला के हुआ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो यहां पर OPPO ने 2018 में 6 डिवाइस लॉंच किया है जहां पर आपको Mediatek Helio P60 देखने को मिलेगा तो, at least, लिस्से हम एक आइडिया लगा सकते है कि, Realme 2 Pro में हम लोगो को Mediatek Helio P60 भी देखने को मिल सकता है कोई confirm news नहीं है, शायद देखने को मिल सकता है, क्योंकि OPPO F9 Pro का design भी हम लोगो को Realme 2 Pro में देखने को मिल रहा है यहाँ पर एक प्रॉब्लेम है, यहाँ पर मैंने जिदने भी डिवाइस का नाम बताया है, यहाँ पर हर एक डिवाइस में आपको Mediatek Helio P60 देखने को मिल जाएगा, शायद कोई प्रॉब्लेम हो सकता है Mediatek P60 के साथ 4 के वीडियो रेकॉर्डिंग का, उसलिए ब्रैंड ने शायद प्रोवाइड नहीं किया है, यहाँ पर Realme अपको सेपरेट ब्रैंड बन गया है, वीलमी 2 में भी हम लोग को Snapdragon प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, मुझे लगता है कि Realme 2 Pro में भी शायद इस बार Snapdragon का प्रोसेसर देखने को मिल सकता है, अगर Snapdragon का प्रोसेसर मिल सकता है, तो यहाँ पर शायद Snapdragon 660 भी मिल सकता है, Snapdragon 670 भी मिल सकता है, even Snapdragon 710 भी मिल सकता है, यहाँ पर गुरुजी ने भी कुछ हिंट दिया है, यहाँ पर आपको कमाल का परफोर्मेंस देखने को मिलेगा, और भी यहाँ पर कुछ स्पेशल न्यूज है, लाइक ओपो का R17 और आपको R17 प्रो भी Snapdragon प्रोसेसर के साथ आता है, ओपो का R17 आता है Snapdragon 670 के साथ, और आपको का R17 प्रो आता है Snapdragon 710 के साथ, सो यह भी एक रिजन हो सकता है, Realme 2 Pro में शायद इस बाइ Snapdragon का प्रोसेसर देखने को मिल सकता है, और कुछ खास ही होने वाला है, मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको Snapdragon 670 मिल सकता है, और 710 भी मिल सकता है, जितना अच्छा प्रोसेसर होगा उतने हम लोग का फाइदा होगा, और competition market में बहुत ही टाइट है, सो मुझे लगता है Realme कुछ बड़ा ही काम करने वाला है, सो दोस्तों मैं यहाँ पर बताऊँगा कि आप जस्ट वेट करो और देखते चाए, आपको Realme के तरफ से बहुत सर ऑफिशियल अपडेट्स मिलने वाला है, अल्रीडी Realme ने एक वीडियो के थुरू हम लोग को हिंट दे दिया है कि Realme 2 Pro में हम लोग को कैसे design देखने को मिलेगा, और Realme आप बहुत सर ऑफिशियल टूइट भी करने वाला है, जो Realme 2 लांच होने से पहले भी Realme ने किया था, अगर मुझे कोई भी major updates मिलता है तो मैं definitely एक अलग वीडियो बना के आप लोग को update कर दूँगा, बट कोई छोटा मोटा update मिलता है तो मैं comment section पर pin कर दूँगा, इस device का specification मुझे लगता है Oppo F9 Pro जैसा ही होने वाला है, बट अब specification के बारे में बात करके कोई फाइदा नहीं, जब तक device launch नहीं होता, तब तक कोई fake specification और कोई fake information देखके कोई फाइदा नहीं, जब device launch होगा तब हम लोग को clearly पता चल जाएगा, बट मुझे लगता है इसका specification Oppo F9 Pro जैसा ही होने वाला है, तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो पर लाइक ठक दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कर दोस्तों है, तो अगर आपको वीडियो,